राजस्थान में फ्री मोबाइल को लेकर गहलोत सरकार ने की नई घोषणा। जी हां साथियों, राजस्थान में महिलाओं को अब और इंतजार नहीं करना होगा। बहुत ही जल्द राजस्थान में फ्री में स्मार्टफोन और साथ में तीन साल तक इंटरनेट डाटा भी बिल्कुल फ्री में दिया जाएगा। राजस्थान की फ्री मोबाइल योजना का पहला मोबाइल महिला को फ्री में वितरण भी किया जा चुका है। जी हां साथियों, अब बहुत ही जल्द राजस्थान में महिलाओं को फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा। राजस्थान की फ्री मोबाइल योजना के लिए महिलाओं को अब बहुत ही जल्द स्मार्टफोन दिया जाएगा और पहला मोबाइल वितरण किया जा चुका है और बहुत ही जल्द पूरे राजस्थान में कैंपों के द्वारा फ्री में स्मार्टफोन दिए जाएंगे। मुख्यमंत्री की नई घोषणा के अनुसार राजस्थान में फ्री स्मार्टफोन 25 जुलाई 2023 से मिलने शुरू हो जाएंगे और 25 जुलाई 2023 से 40 लाख महिलाओं को पहले ही चरण में फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा। राज्य में जिस तरह से महंगाई राहत कैंप लगाकर जन आधार कार्ड से जुड़ी हुई 10 योजनाओं के लिए रजिस्ट्रेशन किया गया, इसी तरह से राजस्थान में भी फ्री मोबाइल बांटने के लिए कैंप लगाए जाएंगे। जिस महिला को जिस कंपनी का स्मार्टफोन खरीदना होगा वो अपनी इच्छा के अनुसार अपना पसंदीदा स्मार्टफोन खरीद सकेंगे। राज्य सरकार उसके लिए एक निश्चित सब्सिडी उनके जन आधार कार्ड से जुड़े हुए बैंक खाते में भेजेंगे। अगर सब्सिडी से ज़्यादा रुपए का मोबाइल खरीदते हैं तो ज़्यादा रुपए आपको अपनी जेब से जमा करवाने होंगे। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें, ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट कर लें। योजना आपके बहुत ही काम की है, इसलिए इस वीडियो को आप अपने व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, याहू, गूगल, ट्विटर पर शेयर करें। राजस्थान में जो फ्री में स्मार्टफोन दिए जाएंगे वो अलग अलग कंपनियों के होंगे, यानी कि किसी एक कंपनी का स्मार्टफोन नहीं दिया जाएगा और पहले ही चरण में 40 लाख महिलाओं को फ्री में स्मार्टफोन वितरण किए जाएंगे। स्मार्टफोन के साथ में तीन साल तक इंटरनेट डाटा भी फ्री दिया जाएगा, यानी कि स्मार्टफोन का पूरा खर्चा, इंटरनेट डाटा का पूरा खर्चा राज्य सरकार के द्वारा वहन किया जाएगा। कैंपों में अलग अलग कंपनियों के स्मार्टफोन होंगे, अपनी पसंदीदा कंपनी का मोबाइल महिला कैंप में खरीद सकेगी। साथ ही कैंपों के द्वारा ही मोबाइल सिम कार्ड दिए जाएंगे। अपने क्षेत्र के नेटवर्क सुविधा के अनुसार सिम कार्ड भी खरीद सकेंगे। राजस्थान की मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना के अंतर्गत जो फ्री में स्मार्टफोन दिए जाएंगे वो जन आधार कार्ड महिला मुखिया को दिए जाएंगे और जो जन आधार कार्ड महिला मुखिया है उसी के नाम से सिम कार्ड दी जाएगी। सिम कार्ड आधार कार्ड के द्वारा दी जाएगी और, और स्मार्टफोन जन आधार कार्ड के द्वारा दिया जाएगा। महिला खुद अपना मोबाइल अपनी पसंद का खरीद सकेगी। सरकार केवल सब्सिडी उनके जन आधार कार्ड से जुड़े हुए बैंक खाते में दी जाएगी।
मान लीजिए अगर राज्य सरकार दस हजार रुपए सब्सिडी भेजती है तो आप अगर बारह हजार रुपए का स्मार्टफोन खरीदते हैं तो दो हजार रुपए आपको अपनी जेब से देने होंगे। महिलाओं को चरणबद्ध रूप से तीन साल के इंटरनेट डाटा युक्त स्मार्टफोन निःशुल्क दिए जाएंगे। पहले चरण में 40 लाख महिलाओं को डेटा युक्त निःशुल्क स्मार्टफोन दिए जाएंगे। और राजस्थान में 25 जुलाई 2023 से मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना के अंतर्गत फ्री में स्मार्टफोन दिए जाएंगे। और स्मार्टफोन किसे दिए जाएंगे, पात्रता क्या होगी? जिनका जन आधार कार्ड चिरंजीवी योजना में जुड़ा हुआ है उन्हीं जन आधार कार्ड से फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा। दोस्तों, अगर आप ये देखना चाहते हैं कि आपका जन आधार कार्ड चिरंजीवी योजना से जुड़ा हुआ है या फिर नहीं है, तो आज हम आपको लाइव दिखाने वाले हैं कि आप कैसे चेक कर सकते हैं कि आपका जन आधार कार्ड मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना में जुड़ा हुआ है या फिर नहीं है, यानी कि आपको फ्री में स्मार्टफोन मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, हम ऑनलाइन कैसे चेक कर सकते हैं। राजस्थान में फ्री स्मार्टफोन बांटने के लिए गहलोत सरकार द्वारा अलग-अलग घोषणाएं की गई है। हाल ही में राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा 25 जुलाई 2023 से फ्री में स्मार्टफोन बांटने की घोषणा की गई है तथा इससे पहले मुख्यमंत्री के द्वारा रक्षाबंधन पर फ्री में स्मार्टफोन बांटने की घोषणा की गई थी। लेकिन हाल ही में राज्य के मुख्यमंत्री ने नई घोषणा की है कि 25 जुलाई 2023 से पहले ही चरण में 40 लाख महिलाओं को मुख्यमंत्री के द्वारा फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा। तो दोस्तों, हमें कमेंट करके बताएं, क्या राजस्थान में 25 जुलाई 2023 से फ्री में स्मार्टफोन मिलने शुरू हो जाएंगे? राजस्थान में पहले ही चरण में फ्री में स्मार्टफोन किन महिलाओं को दिए जाएंगे, ये जानना बहुत जरूरी है। कैंप की तर्ज पर मोबाइल योजना के लिए कैंप लगाए जाएंगे। इसमें बीएसएनएल, जियो, भारती एयरटेल व वोडाफोन टेलीकॉम सर्विस प्रोवाइडर कंपनियों की ओर से मोबाइल की व्यवस्था की जाएगी। ये कंपनियां ही महिलाओं को पसंदीदा मोबाइल उपलब्ध कराएगी। ये कंपनियां इसके लिए जितना पैसा सरकार ई-वॉलेट में देगी वह ले लेगी और कीमत अधिक होने पर महिला से अतिरिक्त राशि ली जाएगी। ये प्रावधान भी होगा कि सिम के लिए एक साल का रिचार्ज वैल्यू सरकार वहन करेगी। मोबाइल में सिम लॉक सिस्टम भी होगा, जिससे मोबाइल में उस सिम का इस्तेमाल ही करना होगा। मोबाइल में सरकार की योजनाओं की जानकारी भी इनबिल्ट होगी, यानी कि आपको जो फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा उसके बदले में राज्य सरकार कंपनियों के ई वॉलेट में पैसे जमा करेगी। साथ ही जो मोबाइल के साथ में सिम कार्ड दी जाएगी उसका रिचार्ज भी राज्य सरकार के द्वारा ही करवाया जाएगा। साथ ही जो राज्य सरकार के द्वारा स्मार्टफोन दिया जाएगा उसमें वही सिम काम करेगी जो कैंप में या फिर मोबाइल के साथ में सिम कार्ड दी जाएगी, वही सिम कार्ड काम करेगी। अगर आप सिम कार्ड को अन्य मोबाइल में लगाकर चेक करेंगे या फिर चलाने की कोशिश करेंगे तो सिम कार्ड काम नहीं करेगा। साथ ही राजस्थान सरकार के जितने भी सरकारी योजना है उन सभी के ऐप आपको इस स्मार्टफोन में मिल जाएंगे।
महिलाओं के लिए गहलोत सरकार की एक बड़ी योजना है मुख्यमंत्री डिजिटल सेवा योजना, और इस योजना के अंतर्गत राजस्थान में एक करोड़ पैंतीस लाख से ज्यादा महिलाओं को फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा और पहले ही चरण की फ्री स्मार्टफोन बांटने की शुरुआत मुख्यमंत्री के द्वारा की जा चुकी है और 25 जुलाई 2023 से 40 लाख महिलाओं को फ्री में स्मार्टफोन मिलने शुरू हो जाएंगे। अब हम आपको बताते हैं कि राजस्थान में फ्री में स्मार्टफोन किन किन को दिए जाएंगे, यानी कि हम ये कैसे पता कर सकते हैं कि हमारा जन आधार कार्ड चिरंजीवी योजना में जुड़ा हुआ है या फिर नहीं है। तो आइए दोस्तों, अब हम आपको चिरंजीवी योजना से जुड़े हुए जन आधार कार्ड की सूची दिखाते हैं। जिनका जन आधार कार्ड चिरंजीवी योजना में नहीं जुड़ा हुआ है तो चिरंजीवी योजना की ऑफिशियल पोर्टल पर जाकर यहां से आप रजिस्ट्रेशन घर बैठे कर सकते हैं और आठ सौ पचास रुपए सालाना प्रीमियम जमा करवाकर अपना जन आधार कार्ड चिरंजीवी योजना में जुड़वा सकते हैं। मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना में जुड़े हुए जन आधार कार्ड से पूरे परिवार का 25 लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा होता है, वहीं 10 लाख रुपए तक का दुर्घटना बीमा होता है। एक करोड़ चालीस लाख से ज्यादा जन आधार कार्ड चिरंजीवी योजना में जुड़े हुए हैं, जिनमें मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना में पांच श्रेणियों को निःशुल्क में जोड़ा जाता है। कृषक है जो लघु और सीमांत कृषक है, सुविधा कर्मी है जिनका राशन कार्ड खाद्य सुरक्षा योजना में जुड़ा हुआ है, सामाजिक आर्थिक जनगणना यानी कि एस ई सी सी दो हजार ग्यारह के पात्र परिवार हैं, निराश्रित एवं असहाय परिवार हैं जिनको कोविड नाइन्टीन एक्स ग्राटिया के अंतर्गत शामिल किया गया है। तो इन पांच श्रेणियों का बिल्कुल फ्री में जन आधार कार्ड चिरंजीवी योजना में जुड़ता है। इसके अलावा बची हुई श्रेणी जिनके घर परिवार में इनकम इनकम टैक्स देने वाले नहीं है, सरकारी कर्मचारी नहीं है, वो अपना जन आधार कार्ड चिरंजीवी योजना में सालाना आठ सौ पचास रुपए प्रीमियम जमा करवाकर इस योजना के अंतर्गत अपने पूरे परिवार का पच्चीस लाख रुपए तक का स्वास्थ्य बीमा करवा सकते हैं। अब अगर आपको ये जानना है कि मुख्यमंत्री के द्वारा जो फ्री में स्मार्टफोन दिए जाएंगे वो हमें मिलेंगे या फिर नहीं मिलेंगे, हम कैसे पता करें, तो यहाँ पर चिरंजीवी योजना के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन की स्थिति खोजें। यहाँ पर अपने जन आधार नंबर टाइप करना है, खोजे पर क्लिक करना है, तो इस तरह से रजिस्ट्रेशन स्टेटस आ जाएगा। सबसे पहले जो महिला मुखिया है उसके पिता का नाम, एलिजिबिलिटी स्टेटस में यस लिखा हुआ है, इसका मतलब आपका जन आधार कार्ड चिरंजीवी योजना में जुड़ा हुआ है। और किस महिला को फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा उस महिला का नाम भी यहां पर आपको मिल जाएगा। तो अगर आपका एलिजिबिलिटी स्टेटस में यस आ रहा है तो इसका मतलब आप राजस्थान की फ्री मोबाइल योजना है उसके अंतर्गत आपको फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा। अब हम आपको बता दें कि पहले ही चरण में किन 40 लाख महिलाओं को फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा। राजस्थान की निःशुल्क मोबाइल योजना को लेकर सरकार ने काफी तैयारियां कर ली है। सरकार ने मोबाइल खरीद में किसी घोटाले के आरोप से बचने और पसंद का मोबाइल खरीदने के नाम पर फर्जीवाड़ा कर पैसा जीमने की आशंका का दरवाजा भी बंद कर दिया है। सरकार पहले चरण में चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा वाले परिवार की 40 लाख महिलाओं को ही मोबाइल देंगे।
जिसके लिए चयन का क्राइटेरिया भी तय हो गया। सरकारी विद्यालयों में दसवीं से बारहवीं कक्षा तक सरकारी महाविद्यालय, आईटीआई व पॉलिटेक्निक शिक्षण संस्थान में अध्ययनरत छात्राओं को सबसे पहले स्मार्टफोन दिया जाएगा। विधवा या एकल नारी पेंशन प्राप्त करने वाली महिलाएं, मनरेगा में सौ दिन का काम पूरा करने वाली महिलाओं को पहले ही चरण में फ्री में स्मार्टफोन दिया जाएगा। तो दोस्तों, राजस्थान की फ्री मोबाइल योजना का पहला फ्री में मोबाइल महिला को दिया जा चुका है और बहुत ही जल्द यानी कि 25 जुलाई 2023 से पहले ही चरण में 40 लाख महिलाओं को फ्री में स्मार्टफोन मिलने शुरू हो जाएंगे। आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ। आप सभी का दिन शुभ हो। जय हिंद, वंदे मातरम।